नमस्कार, आज आप जानेंगे किसी का पेट फूलता है, गैस बनती है, एसिडिटी होती है, यानी पाचन से संबंधित जो समस्याएं होती हैं उनको कैसे दूर किया जाए, वो भी पेड़ के पत्ते के माध्यम से। और साथ ही मान लीजिए किसी को किडनी स्टोन, किडनी स्टोन की जो समस्या है, जो पथरी है, उसकी समस्या बहुत अधिक हो रही है आजकल लोगों में, क्योंकि हमारा जो खान पान है, जो हमारा रहन सहन है, उसके द्वारा हमारा पेट खराब होता है, किडनी स्टोन होती है, साथ ही लीवर और अनेकों रोग हमारे अंदर आ जाते हैं। और किसी को अगर एक बार पाचन संबंधित समस्या आ जाए तो उसके शरीर में हजारों बीमारियां आ जाती हैं, जिन बीमारियों का हमें पता नहीं, वो भी बीमारियां धीरे-धीरे हमारे शरीर में आ जाती हैं। और जिसका पाचन से संबंधित समस्या होती है उसको आने वाले समय में उसको अर्थराइटिस, हार्ट से संबंधित समस्याएं, तनाव से संबंधित यानी मस्तिष्क से संबंधित समस्याएं हमारे शरीर में आती रहती हैं। तो ये जो आप सामने देख रहे हैं, आप देखिए इसको ध्यानपूर्वक, बहुत सारे लोग तो इसको जान गए होंगे, ये है जामुन। जामुन के पत्ते आप इस समय देख रहे हैं। इनका तरीका अगर आप जान लेंगे तो ये सारी बीमारियों को आप दूर कर सकते हो। तो किडनी स्टोन में आपको अलग तरीके से इसका सेवन करना है, और जो जिसको पाचन संबंधी गड़बड़ी है या जिसको अपना पाचन तंत्र मजबूत करना है उसको इसका अलग तरीके से सेवन करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मान लीजिए किसी को किडनी स्टोन है या अपनी जो आपकी किडनी है उसको मजबूत करना है, स्वस्थ करना, तो वो सबसे पहले क्या करे? वो सबसे पहले देखिए कुछ पत्ते होते हैं, सबसे पहले तो हमें अच्छे पत्तों का चयन करना है। अच्छे पत्ते जब हम चयन करेंगे तो उनसे ही हमें पूरा लाभ मिलेगा। दो तरीके के पत्ते हो जाते हैं, वैसे तो अलग-अलग तरीके के हो जाते हैं। ये देखिए आप, ये जो पत्ता है ये थोड़ा पक गया है, तो आपको पके हुए पत्तों का सेवन नहीं करना है। आपको जो ये आप देख रहे हैं ये थोड़े कच्चे पत्ते हैं, तो आपको थोड़े कच्चे पत्ते का सेवन करना है। और किस तरीके से करना है, आपको 10 से 15 ग्राम पत्ते लेने हैं, 10 से 15 ग्राम पत्ते लेने हैं और उनका जूस निकाल लेना है। जूस कैसे निकलेगा, बहुत सारे लोगों को तो यही नहीं पता है कि पत्तों का जूस निकल सकता है। तो आप इसमें थोड़ा पानी डाल के घिस सकते हैं या पत्तों को घिस के उसको पानी में डाल सकते हैं। और आप 2 से 3 काली मिर्च लीजिए और इन पत्तों का सेवन काली मिर्च के साथ, काली मिर्च को भी पीस लेना है और उसको छान के पीना है। उसको आप दिन में 2 बार पीजिए, आप देखिए आपका जो किडनी स्टोन है वो पूरे तरीके से बाहर निकल जाएगा टूट टूट कर, और आपकी किडनी के लिए भी एकदम रामबाण औषधि का ये कार्य करेगा।
अब इससे आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए किसी का पाचन से संबंधित समस्या है, पाचन से संबंधित समस्या सब आ जाती है, उसमें गैस आ जाती है, उसमें बदहजमी आ जाती है, जैसे खट्टी डकारें आना, आप देखते हैं उसमें हमारा जो गैस है वो सिर की ओर चढ़ना शुरू हो जाता है, हमें मस्तिष्क के रो-, रोग हो जाते हैं, तो ये सब समस्याएं आनी शुरू हो जाती हैं, एसिडिटी होनी शुरू हो जाती है। तो ऐसे समय में आपको क्या करना है, ऐसे ही आपको 10 से 15 ग्राम पत्ते लेने और अगर हो सके, अगर हो सके तो आपको बकरी का दूध, बकरी का दूध लेना है। अगर मान लीजिए किसी के पास बकरी का दूध अवेलेबल ना हो, बकरी का दूध सभी के पास नहीं हो सकता कि सबको मिल जाए, तो ऐसे समय में आप देसी गाय का दूध लीजिए और आप 10 से 15 ग्राम पत्तों को आप दूध के साथ पीस लीजिए और उसका सुबह-सुबह सेवन कर लीजिए। उससे क्या होगा, एक तो जो आपका पाचन तंत्र है वो मजबूत हो जाएगा, और जिसको इंडाइजेशन यानी खाना ठीक से नहीं पचता है तो उससे भी गैस बनती है। जब उससे गैस बनेगी तो आपके शरीर में अनेकों रोग उत्पन्न होंगे। वो गैस आपके शरीर के अलग-अलग अंगों में जाकर इकट्ठा हो जाती है, जो आगे जाके अलग-अलग प्रकार की व्याधियां उत्पन्न करती है। आपके जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है, आपकी उंगलियों में दर्द रहना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो गैस है वो गैस आपके जो शरीर में खाली स्थान मिलता है, और खाली स्थान कहाँ होता है, जैसे हमारे उंगलियों में, घुटनों में, तो वहां जाकर वो दर्द उत्पन्न करना शुरू कर देता है और धीरे-धीरे हमारे शरीर के जो अंग होते हैं उन सभी अंगों को वो प्रभावित करता है और कुछ ही समय के बाद हमारा चलना, उठना, बैठना सब चीजों में समस्या हो जाती है और फिर हमारे, हमें अपने शरीर में बुढ़ापा जैसा महसूस होना शुरू हो जाता है। अगर आपको इन सभी रोगों से छुटकारा पाना है तो आप इसको क्या करिएगा, दूध के साथ उसके साथ पीसकर आप उसका सेवन करें। आप देखिए, आप इन सब रोगों से छुटकारा पा सकते हैं।